S. Chand presents educational video lectures, difficult concepts made easy. Study anywhere, anytime.
काफ़ी बार आप और हम या कोई भी business concern hire purchase system agreement में ना आके फिर भी लेकिन पीरियोडिक पेमेंट करके किसी असेट को या किसी गुड को परचेज करना चाहती हैं, उसे हम बोलते हैं instalment purchase system.
If you want to study this topic in detail, refer to these books from S. Chand Publishing and Vikas Publishing House. Link is provided in the description box.
Hi, I am Neeti and I welcome you to S Chand academy. तो हम सबसे पहले देखेंगे इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम या instalment purchase system होता क्या है। जैसे हम लोग कोई भी चीज़ खरीदते हैं, नॉर्मल टीवी ख़रीदा है, रेफ्रिजरेटर ख़रीदा है, वॉशिंग मशीन या गाड़ी जब भी हम लोग लेते हैं तो हम उसे एक इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम में लेते हैं। हमें कुछ अमाउंट का डाउन पेमेंट दे देते हैं और बाकी हम पीरियोडिक पेमेंट करते रहते हैं, तो उसको हम Instalment Purchase system बोलते हैं। और अब हम देखेंगे कि उसको जो आपका वेंडर है जिससे हमने परचेज़ किया है वो उसको कैसे रिकॉर्ड करते हैं। पहला बेसिक मीनिंग, इंस्टॉलमेंट सिस्टम में जो भी सेल हो रही है वो एक क्रेडिट सेल है, क्योंकि आपने पूरा पैसा दे के नहीं किया है परचेज और आप कुछ अमाउंट जो है वो स्टिल ओ करते हैं टू the vendor, तो आपकी एक क्रेडिट सेल होती है। और पेमेंट जो है वो अगेन हम over a period of time कर रहे हैं। ज़रूरी भी नहीं है इसमें कि हम डाउन पेमेंट भी देंगे, लेकिन हम जो पीरियोडिक पेमेंट कर रहे हैं उससे हमारा ये Instalment Purchase system में रिकॉर्ड होता है। अब इसके जो कुछ अलग फीचर्स हैं वो ये हैं कि जब आपने बाय कर लिया है या जब आप चले गए हैं, अग्रीमेंट कर लिया है आपने इंस्टॉलमेंट में परचेज़ करने का, तो वहाँ पे आपको गुड्स के पोजेशन के साथ साथ उसकी ओनरशिप और उसके साथ आने वाले जो भी रिस्क होते हैं वो भी आपको उसी टाइम पास ऑन हो जाते हैं। और अगर आपने कोई इंस्टॉलमेंट मिस कर दी है या आपसे डिफ़ॉल्ट हो गया है एक इंस्टॉलमेंट या दो इंस्टॉलमेंट, जैसा भी आपका अग्रीमेंट होगा, उस केस में वेंडर आपसे आपके गुड्स वापस नहीं ले सकता। वो सिर्फ आपको उस अमाउंट के लिए आपके ऊपर केस कर सकता है, आपको सू कर सकता है, जो भी अमाउंट उसका रिमेनिंग है। तो जो कुछ बेसिक फीचर्स हैं इंस्टॉलमेंट सिस्टम के वो ये है। सबसे पहले तो ये एक सिंपल सी क्रेडिट सेल है कि आपने किसी से कोई सामान ले लिया है और आपने उसको प्रॉमिस किया है कि आप उसकी पेमेंट धीरे धीरे करते रहेंगे, तो आपने उससे एक तरह से उधार पे सामान ले लिया है जिसकी आप पेमेंट बाद में करेंगे, तो it's out it's an outright credit sale. Instalment purchase system में आपको एज अ परचेजर गुड्स भी साथ साथ मिल जाते हैं। अगर आप कुछ खरीदने जा रहे हैं, इंस्टॉलमेंट पे आप फ़ोन ले रहे हैं या टीवी ले रहे हैं या गाड़ी ले रहे हैं, उसकी जो पोजीशन है वो आपको साथ के साथ ही मिल जाती है। ऐसा नहीं कि जब आप सारी पेमेंट कर देंगे उसके बाद आपको पोजीशन मिलेगी, आपको मिल जाती है पोजीशन उसी टाइम जब आप अग्रीमेंट कर रहे हैं। और यहाँ पे different feature instalment payment system का ये है कि आपको उसकी पोजीशन के साथ साथ उसकी ओनरशिप भी उसी टाइम मिल जाती है जब आप अग्रीमेंट में आते हैं। बायर, जैसे आपने गाड़ी ली किसी से और आपको उसके बाद कुछ टाइम बाद हो सकता है कि अच्छा ना लगा हो कि ये सिस्टम या आप पे नहीं कर पा रहे हैं, कुछ भी ऐसा आ, या कुछ भी कोई मिसहैपनिंग होती है और आप उस अग्रीमेंट को टर्मिनेट करते हैं, तो बायर के पास ये ऑप्शन नहीं होता कि आप अनलेस एंड अनटिल सेलर की कोई भी डिफ़ॉल्ट हो, सेलर के पार्ट पे कोई डिफ़ॉल्ट हो, आप उस अग्रीमेंट को टर्मिनेट नहीं कर सकते। और वहीं पे अगर आपसे कोई डिफ़ॉल्ट हुआ है पेमेंट में, सेलर आपसे आपके गुड्स वापस नहीं ले सकता क्योंकि उसकी ओनरशिप अब आपको ट्रांसफ़र हो चुकी है। साथ में जितना अमाउंट आपने पे कर दिया है उसको सेलर फोरफीट नहीं कर सकता, उसको कैंसिल आउट नहीं कर सकता या उसको अपने कब्ज़े में नहीं कर सकता जो आपने ऑलरेडी पे कर दिया है उस असेट या उस गुड्स के रिस्पेक्ट में। और यहाँ पर आप आप एज अ परचेज़र अगर आपने कुछ लिया है, कोई गुड लिया है, कोई एसेट लिया है, उसको थर्ड पार्टी को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, उसको सेल कर सकते हैं again with a good title, जो कि कई बार अग्रीमेंट जब आप करते हैं सेल का उसमें नहीं होता, लेकिन इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम में जब आप थर्ड पार्टी को सेल कर रहे हैं तो जो थर्ड पार्टी है उसको गुड टाइटल रिसीव होता है उन गुड्स का। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो अभी तक हम लोग सीखते आ रहे हैं कि जो बिजनेस हाउसेज हैं या जो बी टू बी ट्रांजैक्शन हो रही है जिसमें दोनों पार्टीज बिजनेस हैं, या तो बी टू सी ट्रांजैक्शन हो रही हैं जिसमें एक पार्टी बिजनेस है एक पार्टी कंज्यूमर है, वो भी तो कई बार कोई मशीनरी या प्लांट ऐसे ही किसी बिजनेस से बाय करते हैं जिसकी पीरियोडिक पेमेंट हम कर रहे हैं, लेकिन उसको हम वहाँ पे हायर परचेज सिस्टम कहते हैं। और जब हम लोग एज ए कंज्यूमर कुछ बाय कर रहे हैं उसको हम अभी इन अ लेमेंस लैंग्वेज कह रहे हैं कि हमने कुछ सामान इंस्टॉलमेंट पे लिया है, हमने इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम में अपनी एसेट या अपने गुड्स को बाय किया है। लेकिन यहाँ पे कुछ बेसिक डिफरेंसेस हैं दोनों सिस्टम्स में, हायर परचेज अग्रीमेंट या हायर परचेज पेमेंट सिस्टम में या हायर परचेज, लेकिन यहाँ पे कुछ बेसिक डिफरेंसेस हैं आपके हायर परचेज के सिस्टम में और इंस्टॉलमेंट परचेज सिस्टम में, वो हम पॉइंट बाय पॉइंट डिस्कस करते हैं। सबसे पहला, Nature of contract. Hire purchase agreement में जब दोनों पार्टीज कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो उस कॉन्ट्रैक्ट को बोलते हैं अग्रीमेंट ऑफ हायरिंग, कि आपने उसकी असेट को हायर किया है यूज़ करने के लिए और जब आप लास्ट पेमेंट तक कर देंगे तब आपके पास उसकी ओनरशिप आएगी। लेकिन जो इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम में हम अग्रीमेंट करते हैं उसको हम बोलते हैं अग्रीमेंट ऑफ सेल, कि आपने अपने गुड्स को, अपनी एसेट को बेच दिया है टू द परचेजर। और यहीं पे हम लोग ये देख सकते हैं जब हायर परचेज अग्रीमेंट में हम लोग अग्रीमेंट करते हैं वो आपका हायर परचेज एक्ट के अंदर आता है और जब हम अग्रीमेंट टू सेल करते हैं वो आता है आपका सेल ऑफ गुड्स एक्ट के अंदर। सेकेंड, प्रॉपर्टी इन गुड्स, जैसा हमने डिस्कस किया हायर परचेज अग्रीमेंट में क्या होता है कि जो आप गुड्स सेल कर रहे हो एज अ वेंडर और जब आप बाय कर रहे हो एज अ परचेजर, तो जब तक आप उसकी लास्ट पेमेंट नहीं कर दोगे आप उसके ओनर नहीं बनते हो। आपके पास विद इन सम टाइम ये ऑप्शन होता है कि आपने जब उसको यूज़ कर लिया है आप उसको वापस दे दो हायर वेंडर को, आपके ऊपर ये कंपल्जन नहीं होता कि आप उसे बाय करेंगे। लेकिन इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम में पोजेशन के साथ साथ प्रॉपर्टी इन गुड्स या फिर जो ओनरशिप है गुड्स की वो साथ के साथ ही ट्रांसफ़र होती है। Right of return of goods, hire purchase agreement में बायर के पास ये ऑप्शन होता है कि आप लास्ट पेमेंट ना करके या at any point of the agreement अगर आपको ठीक नहीं लग रहा उस असेट को यूज़ करना या वो आपके काम की असेट नहीं रही या वो ठीक से काम नहीं कर रही है, तो आपके पास हमेशा ये ऑप्शन होता है कि आप उस अग्रीमेंट को टर्मिनेट कर दें और वो असेट वापस दे दें हायर वेंडर को। लेकिन इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम में गुड्स या असेट रिटर्न नहीं होते to the hire vendor unless and until आपका सेलर ही कोई बड़ा डिफ़ॉल्ट कर दे। कोई डिफ़ॉल्ट अगर सेलर ने नहीं किया है तो आप गुड्स को रिटर्न नहीं कर सकते आपके वेंडर को। Right of disposal of goods, hire purchase system में बायर के पास ये ऑप्शन नहीं होता था कि वो उन गुड्स को डिस्पोज ऑफ कर सके कि जिनको आप यूज़ कर रहे हो, क्योंकि अभी तक आपने सिर्फ हायर किया है यूज़ करने के लिए, आपके पास ये राइट नहीं है कि आप उसको यूज़ करने के बाद अपनी इच्छा से उसको डिस्पोज ऑफ कर दो एट दी एंड। लेकिन इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम में बायर के पास उस असेट को, उस गुड्स को डिस्पोज ऑफ करने का ऑप्शन होता है। Good title, hire purchase agreement में एज अ परचेजर जब आप किसी थर्ड पार्टी को वो सेम गुड या सेम असेट सेल कर रहे हो तो वो जो पार्टी है थर्ड पार्टी उसके पास गुड टाइटल एज एन आपने गुड फेथ में उसको सेल नहीं किया है तो जो टाइटल है उसको हम गुड टाइटल नहीं बोलते हैं जब वो ट्रांसफ़र हो रहा है।
लेकिन इंस्टॉलमेंट सिस्टम में परचेजर जब थर्ड पार्टी को सेल कर रहा है, गाड़ी है या फ्रिज है या टीवी है या फ़ोन है, तो जिसको भी वो सेल कर रहा है, जो थर्ड पार्टी है वो गुड टाइटल रिसीव करती है उन गुड्स का, उस एसेट का। Right of repossession of goods, आपके वेंडर के पास इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम में राइट नहीं होता कि वो गुड्स को रिपोजेस कर सके। Where as hire purchase system में आपके वेंडर के पास ये ऑप्शन होता है कि अगर आपसे कोई भी डिफ़ॉल्ट होता है, अग्रीमेंट से रिलेटेड कोई भी ब्रीच होती है, या आप कोई पेमेंट टाइमली नहीं कर पाते हैं या मिस ही कर देते हैं पेमेंट, तो वो अपने गुड्स को एज अ कंप्लीट रिपोजेशन और एज पार्शल रिपोजेशन अपने पास वापस ले सकता है। हायर वेंडर के पास अपने गुड्स को क्योंकि रिपोजेस करने का ऑप्शन होता है, लेकिन वो आपको बाकी ही पेमेंट्स के लिए फोर्स नहीं कर सकता। यहीं पर इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम में भी आप क्योंकि गुड्स वापस नहीं कर सकते हो या गुड्स वापस नहीं ले सकते हो परचेजर से, लेकिन जो भी रिमेनिंग अमाउंट है उस असेट के ऊपर और आपने डिफ़ॉल्ट कर दिया है पेमेंट में, तो जो बचा हुआ अमाउंट है, रिमेनिंग अमाउंट है, उसके लिए वेंडर आपके ऊपर केस कर सकता है, आपको सू कर सकता है। Repair of goods, hire purchase system में जब आप गुड्स की रिपोजेशन कर रहे हैं तो हायर परचेजर अपने हिसाब से उन गुड्स की रिपेयर कर सकता है, लेकिन यहाँ पर रिपेयर का कोई कंपल्जन या कोई अग्रीमेंट में मैंडेटरी नहीं होता कि जब आप रिपोजेशन कर रहे हैं गुड्स का तो आप उनकी रिपेयर भी कराएंगे। So unless a clear contract is there, आपके अगर एसेट में मशीनरी में कोई भी फॉल्ट आता है तो सेलर उसके लिए लायबल नहीं है उसकी रिपेयर के लिए। रिस्क हायर परचेज सिस्टम में क्योंकि जब तक आपके पास ओनरशिप नहीं आ रही है गुड्स से रिलेटेड कोई भी रिस्क भी आपके पास नहीं आता है, लेकिन इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम में क्योंकि ओनरशिप आपके पास आ गई है तो उससे तो उससे रिलेटेड जो भी रिस्क है उसकी ओनरशिप भी या जो भी रिस्क है उसको भी आप ही बेयर करेंगे। तो जो आपका इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम है, कोई भी लॉस अगर होता है एसेट को या एसेट से कोई लॉस आपको होता है तो वो सारा रिस्क जो है वो आप एज अ बायर ही बेयर करेंगे। तो कुछ बेसिक अकाउंट्स जो हम लोग बनाते हैं under the instalment payment system in the books of buyer, अगर किसी ने खरीदी है कोई एसेट, वो अपने पास अगर कोई अकाउंट्स मेंटेन करना चाहता है तो वो अकाउंट्स मेंटेन करते हैं। सबसे पहले तो एसेट या गुड्स का अकाउंट जो आपने खरीदी है अंडर दी अग्रीमेंट, वेंडर का अकाउंट जिससे आपने ख़रीदा है, बेसिकली उसमें हम रिकॉर्ड करते हैं कि हमारी कितनी इंस्टॉलमेंट चली गई, कितना हमने डाउन पेमेंट कर दिया, total cash price of the asset.
इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट बना सकते हैं हम, हमारे पास ऑप्शन होता है इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट बनाने का या नहीं भी बना सकते हैं। इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट वो अकाउंट है जिसमें हम सारा जितना भी इंटरेस्ट किसी एसेट के ऊपर पे कर रहे हैं उसको सबसे पहले रिकॉर्ड कर देते हैं या ट्रांसफ़र कर देते हैं टू दी, या उसको ट्रांसफ़र कर देते हैं to the interest suspense account, और जब भी वो ड्यू होगा उसको हम ट्रांसफ़र कर देंगे इंटरेस्ट के अकाउंट में। और लास्ट में एक इंटरेस्ट का अकाउंट हर साल, हर महीने या हर छः महीने में जैसा भी आपका पेमेंट का पीरियोडिसिटी का अग्रीमेंट है उसके हिसाब से उसको ट्रांसफ़र करते रहेंगे इंटरेस्ट अकाउंट में। तो अब हम देख लेंगे कि जो हमारा वेंडर है उसकी बुक्स में हम कौन-कौन से अकाउंट्स बनाएंगे। सबसे पहले परचेजर का अकाउंट बनाएंगे जो हमारा कंज्यूमर है जिसने हमसे असेट या गुड्स बाय किए हैं। Interest suspense account again option होता है आपके पास, इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट बनाना है तो बना सकते हैं, अगर क्वेश्चन की या प्रॉब्लम की रिक्वायरमेंट है तो बना सकते हैं, अदरवाइज सिर्फ इंटरेस्ट का अकाउंट। ये हमारी कुछ जर्नल एंट्रीज हैं, बेसिक जर्नल एंट्रीज, जो नॉर्मल एंट्रीज, जैसे आपने कब असेट परचेज़ किया, कब उसकी डाउन पेमेंट की, कब उसकी इंस्टॉलमेंट ड्यू हुई और आपने पे की, तो वो बेसिक एंट्रीज, जर्नल एंट्रीज जो हमारी परचेजर की बुक्स में बनेंगी। पहला, असेट के अकाउंट को हम डेबिट करेंगे, इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट को हम डेबिट करेंगे with the total amount of interest जो उस पूरे असेट के ऊपर हम पे कर रहे हैं बाय वेंडर, जो कि कैश प्राइस आएगा हमारा, असेट की वैल्यू प्लस इंटरेस्ट से हम वेंडर के अकाउंट को डेबिट कर रहे हैं। जब आप डाउन पेमेंट कर रहे हैं तो वेंडर के अकाउंट को डेबिट करके बाय कैश या बैंक, जिस भी मोड से आप पे कर रहे हैं। जब आपका इंटरेस्ट ड्यू होगा, interest account debit to interest suspense account, क्योंकि इस केस में हमने सस्पेंस अकाउंट ओपन किया है, तो जब भी वो ड्यू होगा उसके लिए हम उसको ट्रांसफ़र करेंगे from the suspense account to interest account. जब आप इंस्टॉलमेंट पे कर देंगे वेंडर अकाउंट के debit, vendor account will be debited by that amount to cash या बैंक। अब ये वाली जो एंट्रीज़ हैं हमारी, ये जितनी भी बार हम इंस्टॉलमेंट में करेंगे या जितनी भी बार हमारा इंटरेस्ट ड्यू होगा वो हम हर साल रिपीट करेंगे। अब क्योंकि एसेट आपके पास है तो आप अगर उस असेट पे डेप्रीसिएशन चार्ज कर रहे हैं तो depreciation will be charge on that asset जो आपने बाय की है, और उसके बाद जो भी आपके खर्चे हैं, इंटरेस्ट आपका एक्सपेंस है, डेप्रीसिएशन आपका एक्सपेंस है, तो as a buyer, as a purchaser हम उसे ट्रांसफ़र कर देंगे to the profit and loss account. तो यहाँ पे हमने अपने पी एन एल अकाउंट में अपने दोनों खर्चे, हमारे दोनों एक्सपेंसेस ट्रांसफ़र कर दिए, जो कि इंटरेस्ट है और डेप्रीसिएशन है। तो ये हर साल हम जितना इंटरेस्ट ड्यू हो रहा है, हर महीने जो इंटरेस्ट ड्यू हो रहा है उसको उसी पीरियोडिसिटी के अकॉर्डिंग हम ट्रांसफ़र कर देंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। अब ये जर्नल एंट्रीज वेंडर की बुक्स में जो होती हैं, सिंपल एंट्रीज कि आपने कब असेट को सेल किया है, तो पहला एंट्री आपका होता है सेल पे, परचेजर के अकाउंट का डेबिट टू सेल्स।
To interest suspense with the total amount of interest. आपने जब भी कैश रिसीव किया या आपको कोई डाउन पेमेंट मिला, उससे उस अमाउंट से हम लोग डेबिट करेंगे कैश या bank account debit to purchaser का अकाउंट जिसे हमने जिसे हमने एसेट सेल की है। इंटरेस्ट जब भी आपका ड्यू होगा, interest suspense account debit to interest account. Instalment की रिसीट पे कैश या bank account debit to purchaser. और ये जो वैल्यूज़ हैं आपकी जो आपने सेल की है हायर परचेज की, उसको हम जब ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे, sales account debit to trading account with the cash price of the asset. और जो भी इंटरेस्ट है जब हम उसे पी एन एल अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे, interest account will be debited to and transfer to the profit and loss account. वो क्योंकि इस केस में अर्निंग है, रेवेन्यू है, रिसीप्ट है वेंडर के लिए, तो वो क्रेडिट साइड में जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के। So we'll stop here for a quick break. अभी तक इस लेक्चर में हमने देखा कि हमारा बेसिक मीनिंग क्या है या बेसिक कंसेप्ट्स क्या हैं इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम के, उसमें हम कौन से अकाउंट्स बनाएंगे, उसको कैसे रिकॉर्ड करेंगे और जो बेसिक जर्नल एंट्रीज होंगी in the books of buyer and in the books of vendor. Thank you.
Now quality learning is easily available at your doorstep. S. Chand Academy brings detailed lectures based on UGC curriculum as per the New Education Policy 2020. So do not forget to subscribe to the S. Chand Academy and access the wide world of knowledge conveniently sitting within the comfort of your home. Stay connected and keep watching S. Chand Academy. Happy learning!
Welcome back to S Chand Academy after short break. अभी तक इस लेक्चर में हमने देखा कि हमारा बेसिक मीनिंग क्या है इंस्टॉलमेंट पेमेंट सिस्टम का और हम परचेजर और वेंडर की बुक्स में कौन से अकाउंट्स बनाएंगे और जो बेसिक जर्नल एंट्रीज हम लोग करते हैं in the books of buyer and in the books of vendor. अब इसके आगे हम इसे कंटिन्यू करते हैं अपनी basic understanding of instalment payment system को with an illustration with a problem. तो यहाँ पर हमारे पास एक वेंडर है, एक परचेजर है, राज एंड कंपनी हमारा वेंडर है, Pooja and company is the buyer. तो उन्होंने एक मशीन परचेज की है on instalment basis on January of 2019। तो जो कैश प्राइस है मशीन का वो गिवन है 2,40,000। पेमेंट जो कर रहे हैं, पेमेंट स्केड्यूल जो हम कर रहे हैं वो हमें गिवन है एज इक्यावन हज़ार छः सौ एज डाउन पेमेंट और उसके बाद 54,000 की इक्वल पेमेंट्स हम कर रहे हैं ऑन, पहली पेमेंट कर रहे हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019 को, दूसरी पेमेंट कर रहे हैं थर्टी जून ट्वेंटी ट्वेंटी को। Third payment is thirty first December twenty twenty और जो लास्ट पेमेंट है वो कर रहे हैं तीस जून को दो हज़ार इक्कीस में। तो ये आपकी इक्वल पेमेंट्स हो गई। सबसे पहले इक्यावन हज़ार छः सौ आपकी डाउन पेमेंट, उसके बाद फिफ्टी फोर थाउजेंड की equal payments on thirty first December, thirty eight June, thirty first December and thirty eight June. तो आपकी चार इक्वल पेमेंट्स हो गई और साथ में हो गया आपका down payment of fifty one thousand and six hundred. Additional information जो गिवन है वो है जो इंटरेस्ट आप चार्ज कर रहे हैं सेल पे वो कर रहे हैं at the rate of eight percent, जो कि कंपाउंड हो रहा है half yearly. Rate of depreciation is fifteen percent per annum on written down value method. हमें जो अकाउंट्स बनाने हैं वो बनाने हैं वेंडर की बुक्स में। अब इसमें ये देखना है क्योंकि वेंडर की बुक्स में अकाउंट बना रहे हैं और डेप्रीसिएशन की इंफॉर्मेशन गिवन है, तो इस केस में हमें डेप्रीसिएशन का अकाउंट बनाना नहीं है क्योंकि असेट हमारे पास नहीं है। तो जब आप परचेजर या बायर की बुक्स के अकाउंट्स बनाएंगे तो उसमें हम लोग डेप्रीसिएशन अकाउंट बनाते हैं एसेट का। तो स्टार्टिंग विद, अब जैसे हमने पहले भी कैलकुलेशंस की हैं, यहाँ पे हमें पता है कि फिफ्टी फोर थाउजेंड आप पे कर रहे हैं, इंस्टॉलमेंट का अमाउंट पता है। उस फिफ्टी फोर थाउजेंड में इंटरेस्ट कितना है और प्रिंसिपल कितना है वो हमें पता नहीं है। मतलब आप जो हर छः महीने में अमाउंट ट्रांसफ़र कर रहे हैं टू the vendor, वो तो फिफ्टी फोर थाउजेंड है वो हमें पता है, लेकिन उसमें इंटरेस्ट कितना इंक्लूडेड है वो हमें नहीं पता है। तो सबसे पहले हम जब इसका सोल्यूशन स्टार्ट करेंगे तो हम स्टार्ट करेंगे with the calculation of interest. तो यहाँ ये इन्फॉर्मेशन हमें गिवन है। सबसे पहले जो इन्फॉर्मेशन जो है हमारे पास वो है कि दो लाख चालीस हज़ार आपकी असेट का कैश प्राइस है। तो स्टार्टिंग हम कर रहे हैं दो लाख चालीस हज़ार से। दो लाख चालीस हज़ार कैश प्राइस माइनस जो आपने कैश डाउन पेमेंट दे दिया इक्यावन हज़ार छः सौ का। तो जब आपकी पहली इंस्टॉलमेंट ड्यू हो रही है तो कैश प्राइस जो आउटस्टैंडिंग है वो है one lakh eighty eight thousand and four hundred. अब क्योंकि आठ परसेंट है इंटरेस्ट, वो भी कंपाउंड कैसे हो रहा है हाफ ईयरली, तो इस वैल्यू के ऊपर हम निकाल लेंगे आठ परसेंट डिवाइडेड बाय हाफ, क्योंकि हाफ ईयरली कंपाउंडिंग हो रही है और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है हमें एट परसेंट पर एनम दिया है, तो उसको हम टू से डिवाइड कर लेंगे। तो जो इंटरेस्ट हम पे कर रहे हैं छः महीने का on this cash price being due या आउटस्टैंडिंग, वो है seven hundred five thousand and thirty six rupees.
तो जो आपका कंपाउंड अमाउंट है ऑन थर्टी जून ट्वेंटी नाइनटीन, जिस पे हमने कोई पेमेंट नहीं की है, वो हो गया आपका one lakh ninety five thousand nine hundred and thirty six. अब इसमें अगेन हम छः महीने का इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि आपने असेट बाय की है फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड नाइनटीन को, और जो पहली पेमेंट हम कर रहे हैं वो हम कब कर रहे हैं, वो हम कर रहे हैं thirty first December of two thousand nineteen को। तो उस पूरे साल में हमने पेमेंट सिर्फ डाउन पेमेंट की है और इंटरेस्ट हमें दो पीरियड का उसमें कैलकुलेट करना है। तो जो अमाउंट ड्यू है उसके ऊपर again eight percent divided by half, क्योंकि छः महीने का निकाल रहे हैं, सेवन एट थ्री सेवन आपका छः महीने का इंटरेस्ट हो गया। अमाउंट जो ड्यू है on the date of payment thirty first December twenty nineteen को, वो आपका हो गया, इन दोनों को ऐड करने के बाद two lakh three thousand seven hundred and seventy three. अब इसमें से हम माइनस कर देंगे जो हमने थर्टी फर्स्ट दिसंबर को फिफ्टी फोर थाउजेंड की इंस्टॉलमेंट पे पे करनी है। तो ये माइनस करने के बाद आउटस्टैंडिंग अमाउंट कितना आ गया, one lakh forty nine thousand seven hundred and seventy three. इसमें हम फिर से इंटरेस्ट ऐड करेंगे छः महीने का, क्योंकि अगली पेमेंट हम कब कर रहे हैं, अगली पेमेंट हम करें अगले साल की तीस जून को। तो छः महीने का इंटरेस्ट इस वैल्यू के ऊपर हमने निकाल लिया five thousand nine hundred and ninety one. ये आ गया आपका इंटरेस्ट। इसको ऐड करने के बाद कंपाउंड अमाउंट आ गया आपका one lakh fifty five thousand seven hundred and sixty four. इसमें से क्योंकि तीस जून को हमारी इंस्टॉलमेंट ड्यू है, इंस्टॉलमेंट माइनस करने के बाद आउटस्टैंडिंग अमाउंट आ गया आपका one lakh one thousand seven hundred and sixty four. अब हम इंटरेस्ट छः महीने का निकालेंगे इस अमाउंट पर। छः महीने का interest on one lakh one thousand seven hundred and sixty four multiplied by eight percent divided by two, वो आ गया आपका four thousand and seventy one rupees. अब उसको ऐड करने के बाद जो कंपाउंड अमाउंट हमारा ड्यू है on thirty first December twenty twenty, that is one lakh five thousand eight hundred and thirty five rupees. So continuing with the same calculation, so ये हमारा अमाउंट ड्यू है on thirty first December twenty twenty which is one lakh five thousand eight hundred and thirty five. इसमें थर्ड इंस्टॉलमेंट पे कर दी, रिमेनिंग अमाउंट आया fifty one thousand eight hundred and thirty five. तो balance after payment is, after paying the third instalment is fifty one thousand eight hundred and thirty five, और यहाँ पे आ जाएगा आपका balancing figure which is two thousand hundred and sixty five rupees, क्योंकि जो लास्ट पेमेंट है उसमें हम फिफ्टी फोर थाउजेंड पेमेंट करने के बाद उस अकाउंट को क्लोज कर रहे हैं। तो ये आ गई आपकी balancing figure of interest two thousand one hundred and sixty five rupees. तो ये जो कैलकुलेशंस है इनकी वैल्यूज़ हम एंटर करेंगे अपनी लेजर अकाउंट्स में, अपने वेंडर की बुक्स में। तो जो पहला अकाउंट हम लोग बना रहे हैं वो हम बना रहे हैं इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट, जिसको हम स्टार्टिंग में ही क्रेडिट साइड में एंटर कर देंगे टोटल इंस्टॉलमेंट, जिसमें हम फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी नाइनटीन को ही जिस टाइम हमने एसेट परचेज किया है उसी टाइम एंटर कर देंगे with the total amount of interest जो हम पे कर रहे हैं उस एसेट के ऊपर, जो कि हमारा आया है सत्ताईस हज़ार छः सौ रुपये, जो हमने अभी कैलकुलेशन की है उसके हिसाब से। अब क्योंकि फर्स्ट पार्ट हमारा टू थाउजेंड नाइनटीन का है तो पहले साल में जो हमने इंटरेस्ट पे किया है पहले छः महीने के लिए, ये आपका सिक्स मंथ्स का है, पहले छः महीने और दूसरे छः महीने में, क्योंकि हमने जनवरी ट्वेंटी नाइनटीन को एसेट परचेज की है और पहली इंस्टॉलमेंट कब की है, दिसंबर ट्वेंटी नाइनटीन को, तो उस पूरे साल के जो इंटरेस्ट दो बार अक्रू हुआ है उसकी वैल्यूज़ और साथ में ये होगी आपकी बैलेंसिंग फिगर जो आपका इंटरेस्ट बचा है जो अगले साल आप उसमें से ट्रांसफ़र करेंगे टू दी इंटरेस्ट अकाउंट। यहाँ पे आ जाएगा आपका बैलेंस ब्रॉट डाउन twelve thousand two hundred and twenty seven और डेबिट साइड में हम एंटर कर देंगे जो हमारा इस साल इंटरेस्ट ड्यू हो रहा है पेमेंट में, which is five thousand nine hundred and ninety one और फोर थाउजेंड एंड सेवेंटी वन। तो यहाँ पे हमारी बैलेंसिंग फिगर आ गई है two thousand one hundred and sixty five, जिसको हम अगले साल ब्रॉट डाउन करेंगे अपनी बुक ऑफ अकाउंट्स में एज two thousand one hundred and sixty five, जो कि हमने लास्ट में हमारी लास्ट इंस्टॉलमेंट में इंटरेस्ट ड्यू था। यहाँ पे हम लोग हमारा account interest suspense account close कर देंगे। अब हम बना रहे हैं अपना इंटरेस्ट का account in the books of vendor. अब इसमें हमें कुछ मेजर एंट्रीज नहीं करनी है, सिंपली ट्रांसफ़र करना है जो हमें इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट में हर बार ट्रांसफ़र किया है हमने वैल्यू, और जो हम पे कर रहे हैं वो हमारी वैल्यू जो भी हमें रिसीव हो रही है वो ट्रांसफ़र होगा, क्योंकि इनकम है हमारी in the profit and loss account. तो जो हमने पे किया पहले छः महीने का इंटरेस्ट, बाद के छः महीने का इंटरेस्ट, उसकी values total total value transfer कर देंगे to the profit and loss account. अगले साल फिर से, क्योंकि जब भी इंटरेस्ट अक्रू हो रहा है तभी हम उससे ट्रांसफ़र करेंगे इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट से। शुरू के छः महीने का till thirty June of twenty twenty, and December of 2020 वो वैल्यूज़ हमारी ट्रांसफ़र होंगी in the profit and loss account. Last में इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट से हमारा अमाउंट ट्रांसफ़र होगा ऑफ रुपीज़ 2165, जिसे हम लास्ट में ट्रांसफ़र कर देंगे अपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। उसके बाद जो हमारा परचेजर का अकाउंट बनेगा वो सिंपल आपने कितने की एसेट सेल की है, कितना आपको रिसीव हुआ है अमाउंट, और जब भी इंस्टॉलमेंट आपकी ड्यू हुई है वो जब जब पे हुई है उसकी हम एंट्रीज परचेजर के अकाउंट में करेंगे। स्टार्टिंग विद जनवरी ऑफ 2019 आपने जो इंस्टॉलमेंट पे सेल्स की हैं 2,40,000 की, प्लस जो आपके पास इंटरेस्ट, ओवरऑल इंटरेस्ट जो आप पे कर रहे हैं उस एसेट के ऊपर, कैश अकाउंट, पहली वो वैल्यूज़ जो हमने डाउन पेमेंट के तौर पे दी है वेंडर को, कैश अकाउंट ऑन 31 दिसंबर 2019 जब आप पहली इंस्टॉलमेंट पे कर रहे हैं, उसके बाद आपका आ जाएगा बैलेंसिंग फिगर आपके परचेजर के अकाउंट का, उसको ब्रॉड डाउन करेंगे टू नेक्स्ट ईयर 1,62,000, पहली payment in June 2020, same value है 54,000, second payment in December 2020 of rupees 54,000। तो आपका जो क्लोजिंग बैलेंस है, बैलेंसिंग फिगर है, वो आ गया आपका 54,000 which is same as the last payment जो हम कर रहे हैं। तो जो ये 54,000 है इसको हमने by cash account credit side में रिकॉर्ड कर लिया, ये हमने पे कर दिया आपके वेंडर को। तो यहाँ पे वेंडर इस अकाउंट को क्लोज कर देगा क्योंकि हमारी जितनी अमाउंट ड्यू थी वो हो गई है पेमेंट उसकी। तो जहाँ पे हमारी जितनी भी अमाउंट ड्यू थी उसकी पेमेंट हमें हो गई है परचेजर से। तो यहाँ पे हमारा वेंडर इस अकाउंट को क्लोज कर देगा क्योंकि उसकी जितनी भी पेमेंट ड्यू थी टूवर्ड्स दी परचेजर वो हमारी क्लोज हो गई है। So in this lecture we have discuss the instalment payment system. जब भी कोई दो पार्टीज Instalment Purchase Agreement में आती हैं तो उस टाइम पे हम उनके अकाउंट्स में कौन सी एंट्रीज रिकॉर्ड करते हैं, परचेज और वेंडर के कौन से अकाउंट्स हम बनाते हैं, और ये सब हमने देखा एक इलस्ट्रेशन के थ्रू। Thank you.
If you want to study this topic in detail, refer to these books from S. Chand Publishing and Vikas Publishing House. Link is provided in the description box. If you found our video interesting, please like, share and subscribe. And do not forget to press the bell icon.
All rights reserved. This video has been prepared for educational purposes only. No part of it may be reproduced or copied without the permission of the copyright holder.